नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं जी राजस्थान, मैं हूँ आपके साथ चंद्रश्री राजपूत। देखिए, वो सुंदर वेला जिसका हर कोई इंतजार कर रहा था वो अब आ गई है और शुभ घड़ी जिसका इंतजार हर कोई कर रहा था वो भी आ गई है। और ऐसे में अयोध्या नगरी को सजा धजा कर तैयार कर दिया गया है और आपको हम लगातार तस्वीरों के माध्यम से भी दिखा रहे हैं कि किस तरीके से अयोध्या नगरी को सजाया गया है, किस तरीके का जोश और उमंग लोगों में नजर आ रहा है। भावुक हो रहे हैं लोग क्योंकि ये उनकी आत्म, आत्मा से जुड़ा हुआ है, ये उनके जीवन से जुड़ा हुआ है और ये तस्वीरें बेहद ही दिल को छू लेने वाली हम आपको लगातार दिखा रहे हैं अयोध्या से, जहाँ ये मंदिर है और इस मंदिर को ऐसा सजाया गया है जैसा कि आज तक कोई मंदिर नहीं सजा होगा। जय श्री राम नाम की गूंज हर ओर सुनाई दे रही है। मंदिर के अंदर का जो प्रांगण है उसे देखकर अगर आपकी आँखों से अश्रु ना बह जाए तो कहिएगा, क्योंकि ये वही प्रभु का स्थान होने वाला है जिसका हर कोई इंतजार कर रहा था। और एक बार फिर से 500 साल बाद श्री राम अपने अयोध्या नगरी वापस आ रहे हैं। तो ये मनमोहक तस्वीरें हम आपको लगातार अयोध्या से भी दिखा रहे हैं, जोधपुर से भी हमने आपको तस्वीरें दिखाई और अलग-अलग जगह से हम आपको तस्वीरों के माध्यम से दिखा रहे हैं कि लोगों में किस तरीके का उत्साह है, कैसे वो श्री राम का अपने तरीके से स्वागत कर रहे हैं, कैसे वो अपने घरों को सजा रहे हैं, दीप जला रहे हैं। सरयू घाट को भी जिस तरीके से सजाया गया था, दीप लगाए गए थे, अलग-अलग तरीके से अपने मन से, अपनी श्रद्धा से श्री राम का स्वागत करने के लिए लोग बैठे हैं। और अब वो समय दूर नहीं है जब कुछ ही देर बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, हमारे देश के प्रधानमंत्री, उद्घाटन करेंगे और फिर रामलला सभी के साथ होंगे। और हमारे साथ हमारे खास मेहमान महाराज श्याम गुरुजी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। हम उनका रुख करेंगे क्योंकि लगातार वो हमारे साथ सुबह से ही बने हुए हैं और इस तरीके पर, इस खास मौके पर और क्या शुभ हो सकता है जब महाराज खुद हमारे साथ हो। और क्योंकि महाराज जी देखिए, सुबह से ही हम तस्वीरें दर्शकों को दिखा रहे हैं, अयोध्या नगरी हमने दिखाई कि कैसे सज धज कर दुल्हन की तरह तैयार है। इस खास मौके पर बातें तो, चर्चा तो हमने खूब की है, लेकिन इस खास मौके पर देखिए साधु संतों का भी बहुत महत्व होता है आचार्य जी, और ऐसे में उनको बुलावा भी दिया गया और जिस तरीके से वो जाएँगे वहां पर और साथ ही उस पूजा में भी शामिल होंगे, कितना कुछ खास रहने वाला है उनके लिए भी आज का दिन।
संत महात्मा या फिर आम जनमानस कोई भी हो, ये सबके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण समय है। ये जो मुहूर्त आया है साधारण मुहूर्त नहीं है, ये पौष मास की शुक्ल पक्ष की द्वादशी है।
पौष मास चंद्रमा, हमारे यहाँ दो प्रकार के महीने चलते हैं, एक चंद्रमास चलता है, एक सौर मास चलता है। तो स, वैसे तो पौष मास की शुक्ल पक्ष चल रहा है, मगर उस प्रकार से देखा जाए तो ये सूर्य मास के हिसाब से जो संक्रांति हो जाती है उसके बाद पौष मास समाप्त हो जाता है। और आज कूर्म जयंती, कूर्म भगवान का आज जन्म हुआ था, भगवान कच्छपा अवतार लिए थे भगवान विष्णु ने। इस प्रकार से और अभिजित मुहूर्त में, अभिजित मुहूर्त सभी मुहूर्तों से सबसे श्रेष्ठ माना जाता है। तो अभिजित मुहूर्त में भगवान राम की जो ये प्रतिष्ठा हो रही है वो बहुत ही सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। महात्मा लोग तो रात दिन भगवान के राममय रहते हैं, उनकी तो क्या कहना। और हमारे जो गृहस्थ लोग भी हैं वो लोग भी अपना कार्य कर रहे हैं, उसके साथ साथ भगवान राम का नाम ले रहे हैं। राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्र नाम तातुल्यम राम नाम वरानने। ये मात्र राम नाम के लिए ही कहा गया है कि सहस्त्र नाम तातुल्यम, सहस्त्रों नामों के बराबर ये राम है। और भगवान राम की चल प्रतिष्ठा हो रही है, भगवान राम की अचल प्रतिष्ठा हो रही है, रजतमय मूर्ति की प्रतिष्ठा हो रही है, स्वर्णमय मूर्ति की प्रतिष्ठा हो रही है। और शालीग्राम जो जनकपुरी से लाए गए हैं, उस शालीग्राम की पत्थर से भगवान राम लला की मूर्ति को बनाया गया है, उसकी प्राण प्रतिष्ठा। वह तो शालीग्राम अपने आप में प्रतिष्ठित होते हैं। जिस प्रकार से भगवान शिव जो है नर्मदेश्वर अपने आप में प्रतिष्ठित होते हैं, वहां का पत्थर कंकड़ कंकड़ शिवमय होता है, उसी प्रकार जो है जो शिव भगवान शालीग्राम होते हैं अपने आप में प्रतिष्ठित होते हैं, भगवान विष्णु की प्रतिष्ठा होती है, तो उस शालीग्राम से भगवान राम लला की मूर्ति बनाई गई है और भगवान राम की उसमें प्रतिष्ठा हो रही है। ये अति शुभ लक्षण है, भगवान की कृपा है, भगवान की रजचरण सभी लोग चाहते हैं। वैसे तो अयोध्या ने चौदह वर्ष भगवान को वनवास हुआ था, उनका इंतजार किया था, मगर हमारे जनमानस ने तो 500 वर्षों से भी अधिक समय का भगवान का इंतजार किया है, जो पूरा हो रहा है। माता सबरी जिस प्रकार अपना पूरा जीवन लगा दिया भगवान राम के दर्शन के लिए, उनको बताया गया था आपके जीवन में भगवान राम का दर्शन होगा, कब होगा ये पता नहीं था, तो नित्य जो है उस रास्ते को बुहारती थी, जिस रास्ते से भगवान राम आएंगे वहां पर एक कांटा ना रहे, कोई कंकड़ ना रहे, और दिव्यता के साथ में नित्य भगवान के भोग के लिए व्यवस्था किया करती थी। इसी प्रकार से हम जनमानस को भी नहीं पता था कब राम आएंगे। लोग पूछते थे मंदिर कहाँ कब बनाओगे, तारीख नहीं बता रहे हो, तो हम लोगों ने कहा परमात्मा तारीख बताएगा। आज वो तारीख, वो समय सब कुछ निश्चित हो गया है। हमारा जो 500 वर्षों का प्रयास था, जो इंतजार था, आज समाप्त हो रहा है। जिस प्रकार भगवान माता सबरी के उस कुटिया में प्रवेश किया था, उसी प्रकार भगवान राम आज गर्भगृह में और साथ में हम सभी सनातनियों के हृदय में आज भगवान राम के जो है प्रतिष्ठित हो रहे हैं, हमारे हृदय में बस रहे हैं। आज हम इतने द्रवित हैं, सभी लोग, सभी हिंदू धर्म के लोग सभी द्रवित हैं, इतना उनके उसको बयान नहीं कर सकते। हृदय से प्रफुल्लित हैं, हृदय से द्रवित हैं, आंखों से द्रवित हैं। इस प्रकार से भगवान की जो प्राण प्रतिष्ठा हो रही है उसमें निसंदेह जो है भगवान के रचरण सभी को मिलेगा। और सभी लोग जो है आज भगवान की प्राण प्रतिष्ठा के समय अपनी अपनी मनोकामना के लिए जो कामना करेंगे वो ऐसा मुहूर्त है, सभी की मनोकामना नित्य ही निश्चय ही पूर्ति को प्राप्त करेगी। इसलिए सभी लोग जो है अपने अपने मनोकामना को पूर्ण करेंगे। वैसे हमें आज भगवान से कोई धन नहीं मांगना, हमें भगवान से गाड़ी घोड़ा मकान नहीं मांगना, हमें भगवान से अपनी भक्ति मांगना है, उनके चरणों में प्रीति मांगना है और धर्म में डिग रहे। इसी प्रकार हमारा धर्म ध्वजा लहराती रहे, इसी तरह राममय हमारा ये जो है जीवन होता रहे। यही हमें भगवान से प्रार्थना और मनोकामना की पूर्ति करना है।
बिल्कुल, और इसी बीच जयपुर से ये आरती की तस्वीरें हम आपको दिखाना चाहेंगे। सीधी तस्वीरें हैं ये जयपुर से, जहां आरती हो रही है और देखिए बड़ी तादाद में लोगों की मौजूदगी यहाँ पर है और ये आरती में सभी लोग शामिल हैं और हर मंदिर को आज के दिन सजाया गया है। जयपुर से ये लाइव तस्वीर हम आपके सामने लेकर आए हैं। अयोध्या में जिस तरीके से रामलला के मंदिर को सजाया है, वैसे ही यहाँ पर भी जयपुर के अलग अलग मंदिरों को सजाया गया और ये आरती की लाइव तस्वीरें आपके सामने। और जगह जगह से देश में हर कोने कोने से तस्वीरें सामने आ रही है और हर मंदिर में आज खास तरीके की पूजा रखी गई है, खास तरीके का अनुष्ठान रखा गया है। भक्तों के लिए भी खास तरीके की व्यवस्था की गई है, क्योंकि भारी संख्या में आज मंदिरों में भक्त दर्शन करने जाएंगे। अगर भक्त जो है मंदिरों में नहीं जा पा रहे हैं तो अपने घर से ही श्री राम की पूजा अर्चना कर रहे हैं और अलग अलग तस्वीरें जहां से आ रही है हम आपको दिखा रहे हैं। जयपुर से फिलहाल ये तस्वीरें हैं जहां आरती इस वक्त हो रही है और अयोध्या नगरी तो अपने आप में दुल्हन की तरह सजी ही है, क्योंकि आज जो है हर कोई दिवाली जैसा त्योहार मनाएगा और यही कहा भी गया है, अपील भी की गई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कि आज सभी लोग अपने घर में दिवाली की तरह दिए लगाएं, लाइट लगाएं और रोशनी से जगमगा जाए आप सभी का घर। तो ऐसे में हर जगह मंदिरों में भी पूजा अर्चना का दौर शुरू हो गया है, क्योंकि वो शुभ घड़ी जिसमें अब समय कम ही बचा है, उससे पहले हर मंदिर में पूजा अर्चना की जा रही है, क्योंकि इतने लंबे समय का इंतजार आज जब वो सपना पूरा हो रहा है, उसके हम सभी साक्षी हैं और साक्षी हैं आज के दिन के, जो क्योंकि ये दिन हमेशा याद रहने वाला है, यादगार ये दिन हो जाएगा, क्योंकि सभी आज पूरा देश इसे देख रहा है। आचार्य जी श्याम जी हमारे साथ बने हुए हैं लगातार और हम चर्चा कर रहे हैं। आचार्य जी, तस्वीरें देखिए, मंदिरों में भी पूजा अर्चना हो रही है, हर मंदिर को सजाया गया है और अलग तरीके की रौनक दिख रही है। जिस तरीके से तो जयपुर की तस्वीर है, इससे पहले भी हमने कई तस्वीरें दिखाई जहां पर मंदिरों में पूजा अर्चना की जा रही है। तो आज के दिन ना सिर्फ अयोध्या का राम मंदिर बल्कि हर जगह से मंदिरों की भी तस्वीर आई है जहां पर इस तरीके की पूजा रखी गई है, अनुष्ठान रखे गए हैं, व्यवस्था की गई है।
हमने पहले भी बताया है कि आज मात्र अयोध्या के गर्भगृह में ही भगवान की प्रतिष्ठा नहीं हो रही, पूरे पूरे वर्ल्ड में जितने भी मंदिर हैं जहां पर भगवान राम की प्रतिष्ठा नहीं थी, वहां लोगों ने भगवान राम की मूर्ति को ला करके आज के ही दिन और उसी समय उसी मुहूर्त में भगवान राम की प्रतिष्ठा कर रहे हैं। जैसे दिल्ली में झंडेवाल आदि मंदिरों में प्रतिष्ठा प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम चल रहा है, हमको जानकारी मिली है। तो इस प्रकार से पूरे वर्ल्ड में, पूरे विश्व में, पूरे भारत के जो मंदिर हैं जहां रामलला पहले से विराजित हैं, वहां पर उनकी विशेष पूजा आरती और उनका पूजन हो रहा है। जहां पर रामलला की मूर्ति जिन मंदिरों में नहीं थी, वहां पर उनकी प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम और बड़े उल्लास के साथ पूजा आरती और उनकी प्रतिष्ठा, राम श्री राम का रामायण का अखंड पाठ, भव्य अखंड कीर्तन और सुंदरकांड आदि का पाठ चल रहा है, जिसमें सभी मंदिर जो है आज गुलजारमय हैं। भगवान सभी के हृदय में आज गुलजारमय हो रहे हैं। जो लोग अपने घर पर भी बैठे हैं भगवान का राम का नाम ले रहे हैं और घर पर जहां जिस जगह पर स्थित हैं भगवान राम हृदय पर उनके प्रफुल्लित अपने आप प्रकट हो जाएंगे। उस समय सभी का मन प्रफुल्लित हो जाएगा। मन में जैसे भगवान राम आज हमारे हृदय में प्रकट हो गए हैं, उनकी प्राण प्रतिष्ठा मंदिर में नहीं हमारे हृदय में प्रतिष्ठित हो गई है, ऐसा सभी को महसूस होगा।
बिल्कुल, और ये रौनक देखते ही बन रही है आचार्य जी, क्योंकि देखिए ना सिर्फ अयोध्या नगरी में रामलला का मंदिर बल्कि आ, देश के कोने कोने से मंदिरों की जो तस्वीरें सामने आ रही है, मंदिरों को जिस तरीके से सजाया गया, क्योंकि हर कोई राम में, राम की भक्ति में डूबा हुआ नजर आ रहा है। अयोध्या नगरी को जिस तरीके से तस्वीरें हमने आपको दिखाई, किस तरीके से साज सजावट की गई है, क्योंकि मेहमानों का आना भी शुरू हो चुका है, एक एक करके सभी मेहमान भी वहां आ रहे हैं और जो भक्त है जो आज दर्शन करने के लिए अयोध्या में रामलला के मंदिर पहुंचेंगे वो बेहद ही सौभाग्यशाली है, क्योंकि जिस तरीके से मंदिर को बनाया गया है महाराज जी और जिस तरीके से प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी, जैसे कि सुबह जब हमारे साथ गेस्ट जुड़ी थी हमारे साथ पूजा जी, उन्होंने भी यही कहा था कि एक मूर्ति को, एक पत्थर को पहले तो मूर्ति में तराशा जाता है और फिर उसके अंदर प्राण जब आते हैं, प्राण डाले जाते हैं, यानी कि ये प्राण प्रतिष्ठा बेहद ही महत्वपूर्ण और पवित्र होती है। एक मूर्ति को बनाने के लिए पत्थर को तोड़ा जाता है और जब उस पर पत्थर को तोड़कर जब उस मूर्ति को बनाया जाता है और जब उसमें प्राण आते हैं तो उसमें साक्षात दर्शन भी देखने को मिलते हैं और ये चमत्कारी होता है। यानी कि आप एक कलाकार की कलाकारी देखिए कि एक पत्थर को तराश के वो एक मूर्ति बना देता है, जो कि बहुत ही मुश्किल और जटिल काम होता है। लेकिन आचार्य जी, जिस तरीके से इस बार हमने अगर बात की जाए राम मंदिर में भगवान राम की मूर्ति की, बेहद ही मनमोहक है, आँखों को सुकून देने वाली और ऐसा जैसे कि साक्षात राम भगवान सामने खड़े हों।
पत्थर को तराश करके ईश्वर की मूर्ति बनाई जाती है, बड़ी ही दिव्य होती है, उसको छेनी आदि से आकार दिया जाता है, तब तक उसमें प्राण प्रतिष्ठित नहीं होते हैं, इसलिए उसमें छेनी आदि का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद मंत्रों के द्वारा, अनुष्ठानों के द्वारा प्रभु को अधिवास दे करके, जैसे जला अधिवास यानी जल में भरा जाता है, अन्नाधिवास होता है, अन्न से उनको जो है प्रभुषित किया जाता है, दूध आदि पंचामृत से प्रभुषित किया जाता है। इस प्रकार से अधिवास करके उस विधि जो नियम है शास्त्रों की, उस नियम से जब प्राण प्रतिष्ठित किया जाता है तो वास्तविकता में उस मूर्ति के अंदर प्राण आ जाते हैं। और फिर उस मूर्ति का जब आँख से पट्टी खोली जाती है तो उसके सामने एक दर्पण की रखा जाता है और जैसे उस दिव्य ज्योति उस दर्पण पर पड़ती है वो दर्पण जो है टूट जाया करता है। ये प्रमाण है कि भगवान की जो है प्राण प्रतिष्ठा इतने दिव्यता के साथ में हुई है। तो वो प्राण प्रतिष्ठित हो जाने के बाद साक्षात प्रभु उस मूर्ति में विराजमान रहते हैं। वहाँ पर जो पूजा उनसे मनी मनोकामना के लिए जो कुछ भी आप मांगते हैं वो मनोकामनाएँ पूर्ण हुआ करती हैं। दर्शन कर लेने मात्र से लोगों के जो है जन्म जन्मांतर के पाप जो है निष्पाप हो जाया करते हैं। इसीलिए हम मंदिर आदि में जाकर के भगवान का दर्शन किया करते हैं और उनका जो है आशीर्वाद प्राप्त किया करते हैं।
बिल्कुल महाराज जी, और आज तो हर कोई आस्था की डुबकी लगा रहा है, हर कोई राम की भक्ति में डूबा हुआ नजर आ रहा है। तस्वीरें भी हम कई लोगों को दिखा रहे हैं जिसमें एक एक तरीके से अपना जो प्यार है, जो आस्था है, जो भाव है भगवान राम के प्रति वो दर्शा रहा है, वो दिखाने की कोशिश कर रहा है। चाहे वो कैसे भी हो, छोटे स्तर पर हो या बड़े स्तर पर हो, हर इंसान अपनी अपनी श्रद्धा भाव से जो है भगवान की भक्ति में डूबा हुआ नजर आ रहा है। तो ये कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि भगवान श्री राम का चमत्कार ही है जो इतनी बड़ी संख्या में ना सिर्फ देश में बल्कि विदेश में भी भगवान राम की गूंज सुनाई दे रही है। वरना आज तक कभी भी ऐसा नहीं हुआ था, देखने को नहीं मिला था कि श्री राम को या फिर किसी भगवान को इतने भव्य तरीके से सबके सामने लाया जाएगा और उनका इस तरीके से स्वागत किया जाएगा विदेशों में भी।
अभूतपूर्व है ये। आज तक आप दिवाली मनाते थे मगर ऐसी दिवाली आज तक नहीं मनाई होगी। इतना उल्लास मंदिरों में दिवाली में भी नहीं होता। अभूतपूर्व है। हमारे हिसाब से, हमारे समझ से जितने भी लोग हैं सब लोग ये पहली बार इतना अभूतपूर्व कार्य देख रहे हैं। किसी मंदिर का उद्घाटन, किसी गर्भगृह में एक देवता का प्राण प्रतिष्ठा आज से पहले ऐसा कभी नहीं हुआ है। पहली बार हम सब लोग ऐसी प्रतिष्ठा को देख रहे हैं, ऐसा उल्लास देख रहे हैं कि जन जन के मानस में वो उल्लास भर गया है। सब कोई अपने अपने हिसाब से प्रभु की उस उल्लासता को व्यक्त करना चाहता है जो शब्दों से व्यक्त नहीं हो पा रहा है। भगवान ने जब अपनी कृपा को प्राप्त कराया तो जो व्यक्ति से जो प्राप्त जैसी भी बना वैसे भगवान की प्रार्थना को कर रहा है, उनके राम नाम का कीर्तन कर रहा है, उनका नाम ले रहा है। इस प्रकार से जो उल्लास हृदय में प्रफुल्लित हो रहा है उसको अपनी वाणी से व्यक्त कर रहा है। जो सबसे व्यक्त करने के जो है सब कोई उस व्यक्त करने के योग्य नहीं है, सब कोई व्यक्त नहीं कर पा रहा है, पर जैसे प्रफुल्लित मन में जिसका जो आ रहा है वो अपने मन की जो है भावना को व्यक्त कर रहा है।
बिल्कुल, हर कोई अपनी भावना को व्यक्त कर रहा है। और ये अयोध्या से इसी बीच हम आपको तस्वीरें दिखा दें कि ये अयोध्या से सीधी तस्वीरें जहां पर लोग आस्था की डुबकी लगाते हुए नजर आ रहे हैं। और देखिए सुबह से ही, और ये जानिए कि कल रात से ही यहाँ पर लोगों का तांता लगा हुआ है और सुबह तड़के भी यहाँ पर आस्था की डुबकी लोग लगाते हुए नजर आए। ठंड की परवाह नहीं है लोगों को क्योंकि कड़ाके की सर्दी पड़ रही है इसी बीच, लेकिन यहाँ पर लोगों की मौजूदगी ये दर्शाता है कि उनकी भक्ति राम के लिए क्या है, उनकी आस्था राम के लिए क्या है। और ये आस्था की डुबकी चाहे पानी कितना भी ठंडा क्यों ना हो, आप तस्वीरों में जरा देखिए लोग कितनी आस्था के साथ यहां आए हैं। और देखिए लगातार हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। महाराज जी तस्वीरें देखिए कि अलग-अलग जगह से तस्वीरें दिखा रहे हैं, अयोध्या की भी हम तस्वीर दिखाएंगे, लेकिन आस्था की डुबकी देखिए कि यहाँ पर कड़ाके की ठंड का भी लोगों को एहसास नहीं हो रहा है। इतनी श्रद्धा के साथ और मन में ये विश्वास के साथ में और उत्सुकता के साथ में कि आज वो श्री राम को अपनी आंखों के सामने देखेंगे।
जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तन तैसी। आज ऐसी भावना बन गई है इस सर्दी में भी व्यक्ति के अंदर आत्मा में भगवान की वो जो है प्राण प्रतिष्ठा की जो प्रफुल्लित है, जो मन में आशा है, उससे इस सर्दी में भी सरयू स्नान कर रहे हैं और सरयू स्नान करने में भी मन प्रसन्न है। किसी व्यक्ति को सर्दी नहीं लग रही, किसी व्यक्ति को कोई बीमारी नहीं हो रही है, मन प्रफुल्लित हो रहा है और स्नान करके भगवान की इस प्राण प्रतिष्ठा को देखने के लिए, इसको महसूस करने के लिए लोगों में उसका उल्लास बढ़ रहा है। भगवान ने ऐसी ताकत दी है, ऐसी ऊर्जा प्रदान कर दी है कि किसी प्रकार की भी प्राकृतिक बाधा हमें रोक नहीं सकती है इस प्रफुल्लित और इस इस चीज के में शामिल होने के लिए।
बिल्कुल महाराज जी, और इसी आस्था की डुबकी के साथ में अगर कोई पापी भी होगा तो उसके पाप भी धुल जाएंगे, क्योंकि देखिए आज का दिन ही इतना खास है और हर कोई ये चाहता है कि सच्चे और साफ मन से, सच्चे दिल से भगवान राम के सामने जाकर खड़ा होए। आप हमारे साथ बने रहिए महाराज जी, क्योंकि यहाँ पर वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, लेकिन जल्द हाजिर होंगे और आपको खूबसूरत तस्वीरें दिखाएंगे।